हर्याना और पंजाब के किसानों के समर्थन में गुजरात के सूरत के किसान भी अब उतर आए। पुलिस के सामने आकर अपना रोश्वक्त किया, पुलिस ने किसानों को रोकने की कोशिश की कई लोगों को हिरासत में लिया, नारास किसानों की पुलिस से जड़ब भी हुई, माहौल गर्माता दिखा, हम आपको बता दी हैं कि देश भर के किसान जंगड़न, MSP के मुद्ध पर एक जुठ हैं और अपनी मांगो को लेकर केंदर सरगार की नितियों के विरुद्ध आंदोलन कर रहे हैं। इस बेकारी, बेरोजगारी, बसपचार और तमाम जो बाद है उसके खिलाब हम ओंआक इकटे होई, मूधेजे MSCP के गरणदे लेते निए, मूधेजे मज़ियरों के कायदा कानून के गरणड़़े मुद्ध जे महेंगवारी को अटाने के गरणड़़े लेते निह मजदूर्वज़ किसानों काके कैखरो नहीं है ज़त लच में ? जंता रूड़ पर आई है भारत बन में पुरा देश सम्मीलित है और अमारी माGUणी है और हम दो दिन से कहते हैं कि मुधी सरकार जूटी है देश की जनता भूकी है इसलिए असी तरोट लोगों को मुधी जो राशन देके खुश करना चाते है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी की डिगरी से जुड़े मानहानी के मामले में दिली की मुधि मंतरी अर्वंद कीजरिवाल को करारा जठका लगा गुजरात हाइकूट ने निशली अदालत से जारी समन को घ़र قانون ही बतानी वाली अरवंद केजरिवाल और संजी सिंग की याचिका को खारिच कर दिया हाई कोट ने साफ कर दिया है कि एहमदबाद के अदालत के बुलावे पर अरवंद केजरिवाल और संजी सिंग को पेश होना ही होगा केजरिवाल और संजी सिंग पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की ड गुच़राथ हाइक व उनकी ऐची ती याची में गाई इंत्य हॉं हो निदमान का उपकर हैं जज्जमेंट रैन क्यों हो क्या कोट का कहना था कोट ने आज सीडियल नंबर वन के उपर जज्जमेंट प्रणाउंस्मेंट के लिए मैटर रखी थी और दोनों ही मैटर रखी थी माननिय श्री चीफ मिनिस्टर अर्विन केजरीवाल और माननिय सांसेद सभ्यश्री संजे सिंग जी की ये डिफिमेशन क इसको क्वाश करवाने के लिए मैटर की गई थी हाई कोट के अंदर सुप्रीम कोट ने ये मैटर के अंदर चार वीक का स्टे दिया था ट्रायल कोट को प्रोसीड करने पे अब हाई कोट को ये इंटरीम स्टेज पे सुननी थी हाई कोट ने ये फाइनली सुन ली और दोनो की matters dismiss कर दी है, dismiss करते वक्त open court में ये कहा गया कि reasons assigned to are tentative in nature and all grounds can be raised before the court below. उसका मतलब ये होता है कि ये matter जो है, ये matter पे जो grounds है वो tentative है, इसलिए आप पूरे के पूरे जो grounds है वो trial के वक्त ले सकते हैं, ये trial पे आप matter पूरी चला सकते हैं. मतलब कि ट्राहल पे ये matter चलेगा, तो आप लोगोंने caution के लिए क्यों किया था, क्या वज़े थी कि आपको लग रहा है कि ये case गलत है? ये basically case अगर कहा जाए, तो बारण निया सांसर्च सभ्यश्री संजे सिंग में एक additional argument थी, कि ये कभी भी उन्होंने अपने Twitter पे खुझ share किया ही नहीं है, तो ये जो evidence produced किया गया था, process issue करते वक्त, या summoning order को pronounce करते वक्त, ये in itself defective है, क्योंकि जब उन्होंने खुझ tweet ही नहीं किया, तो उन पे ये नहीं हो सकती. दूसरी जो argument है दोनों के connotation में, वो ये है कि ये defamation हम कहीं से भी, अगर पूरा statement contextually देखा जाए, वो parts-parts में रखा गया है, court के सामने, और शायद court को थोड़ा सा misleading लगा होगा, उस से, तो it appears that contextually अगर देखे, तो इसमें Gujarat University का per se defamation नहीं है, उसमें एक व्यक्ति विशेष का defamation है, जो व्यक्ति विशेष ने प्रदान मंतरी श्री नरेंदर मोधी की डिगरी प्रेस कॉंफरेंस में पब्लिक की थी. तो आपके जो हुआ, तो सामने counter क्या किया गया और उसके उपर court का कुछ कहना है या court ने उसके उपर कोई order दिया है कि नहीं? कोट ने हमारी arguments रद किया, मतलब स्वभाविक्ता से court ने काया कि आप लोवर court के सामने ले सकते हैं, मतलब ट्रायल court के सामने आप ले सकते हैं, मतलब हमारे contentions अभी भी valid रहेंगे नीचे लेने के लिए, बट court ने कहा है at this stage नहीं लेंगे, लेकिन मैंने यह पूरा judgment अभी के सामने क्या निचली court में सुनवाई ट्रायल चलेगा या फिर आप सुप्रीम court में जाएंगे देखिए अबर पहले तो हम जज्जमेंट को पढ़ेंगे, उसकी समिक्षा करेंगे, हमारी legal team देखेगी कि इससे करना क्या है, यह से सुप्रीम court ले जा सकते हैं, यह ट्रायल वज़े रही कि यह याची का खारीज हुई है और आगे इस तरह से किसको लड़ा जाए, इसके उपर विचार किया जाएगा। मुम्तास पटेल और उनके बेटे फैजल पटेल भरुच को अपनी कर्म भूमी बताते हैं और इस पूरे मामले पर हमारी समवादाता ने मुम्तास पटेल से पाचीत की। मेरा मेरा में परिवार वहाँ पर है पर यह कहना कि भरुच में कोई पकड़ नहीं है तो आप यह कैसे कह सकते हैं। एहमद पटेल यहां से सांसर 45 बर्श रहे चुके हैं। तीन टर्म लोगसभा, छे टर्म राजयसभा, तो हमारा घर, हमारा यहां पर फाउंडेशन, हमारा परिवार सब यहीं पर है। फिकिन 40 सालों से कॉंग्रेस यहां पर जीती नहीं है। मुम्तास पटेल की यह बैठट नहीं है। और इमोशन चेतर वसावा के साथ है। आज भी 40 साल से अगर कॉंग्रस लोकसभा नहीं जीती है तो भी 15 वर्ष लोकसभा के सांसद और 30 वर्ष राज्यसभा के सांसद कॉंग्रस को रेपेसेंट करते हुए एहमर्द पटेल यहां पे 2020 तक मौझूद थे और रही बात मेरी तो मैं उनकी बेटी हूँ आप किस तरीके से कह सकते हैं कि एमोशन नहीं है आज इस सीट पे इतनी चर्चा और डेलिबरेशन इसी लिए चल रही है क्योंकि एहमर्द पटेल की कॉंग्रस की सीट है यह अगर भरूच का नाम जाना जाता है हिंदुस्तान मे तो एहमर्द पटेल के नाम से जाना जाता है लेकिन यह जो इमोशन है वो चैतर वसावर के साथ है इसके साथ आप समय किस तरीके का एमोशन जी बिलकुल अगर ट्राइबल बेल्ट आप कहते हैं साथ में है तो अभी हमारे धारसभ्या चुन के आए हैं बेशक नो डाउट कम्यूटी फीलिंग काफी स्ट्रॉंग रहती है पर अगर आप इमोशनल जो कहने जाएं इमोशन की बात करें तो गली-गली कोने-कोने गाओं-गाओं और शेहर में आपको एहमर्द पटेल की छाप देखेगी बच्चा-बच्चा तक जानता है कि एहमर्द पटेल कौन है उनका ये भी कहना है कि चेतरवसावा ही हमारे उमीदवार रहेंगे और इंडिया गटबंदने वो मान जाएगे जी तो बिलकुल चेतरवसावा उनके जो कैंडिडेट रहेंगे वो तो उन्होंने इंडिया अलायंस बैठक की डिसकॉशन या बातों से भी पहले अनौन्स कर दिया था तो उसमें कोई डाउट नहीं है बिलकुल लोक तंत्र हैं सब चुनाव लड़ सकते हैं तो बिलकुल किसी ने मना नहीं किया है पर अगर आप गटबंदन की बात करें तो एस कॉंग्रिस पार्टी यहां भरुश डिस्ट्रिक की हम लोग इसके बिलकुल खिलाफ हैं ना कि हम खिलाफ हैं हमारे जितने वोट सब्सक्रिक कारें थितने तक करीमें हम होगे पफचीस को पियम मोधी दौरका में पूजर अरचना करेंगे इसी दिन होर बेट दौरका की बीच मेने सिगनेचर प्रिशच को जनता को समर्थ्प्निक करेंगे बिलकुल गया लें पिल tu a.s गिंग पिल्यू यिय्विक में दो दिनों की हर्ताल पर चले गई हैं शिक्षा स्वास्त के क्षित रबेन के बड़ी जिम्मेदारी होती है लेकिन सैल्वी किसी मजदूर से भी इनके कम होती है और इसनकी मांगो पर सरकार ने कभी ध्यान नहीं दिया आंदूलन इनके पास सिर्फ एक रास्ता बच्चा था गुजरात में आंगनवारी आशा मिद्दे मील एवं स्वास्त्य कर्मचारी संग ने अपनी मांगो को लेकर आंदूलन का रुख एक्तियार किया है अम्रेली महसाना राजकोट जैसे बड़े सेंटरों से आंदूलन की तस्वीरे आई है संयुक्त ट्रेड यूनियन के आवान पर गुजरात में सभी आंगनवारी आशा कार्य करता और स्वास्ते कर्मचारी 16 और 17 फर्वरी को दो दिन की हर्ताल पर चली गई है हजारों बेहने अपनी मांगो को लेकर धरना परदशन पर बैठ गई है राजकोट में आंगनवारी आशा वरकरों ने महासम्मिलन बुलाया है सिर्फ राजकोट में करीब 5000 आंगनवारी आशा वरकर हर्ताल पर है यहां की 2500 आंगनवारीयां दो दिन के लिए पूरी तरह बंध है देश के अन्या हिस्सों की तरह गुजरात की आंगनवारी आशा और स्वास्ते कर्मचारी अपनी काम की इस्तिती और नियुनतम वेतन के मुद्दे पर वर्षों से आंदोलन की रापर है जे सरकारे मोबाईल आपेला छे इमोबाईल चालता नाती तो सारी कंपनी ना मोबाईल आमने प्रोवाइड करे प्रमोशन जेट का येलू छे लायक बेनोंने प्रमोशन आपे हेलपर बेनों नो जी हेलपर वरकर नो जे रेसियो छे के 50 ट्रकानों रेसियो दूर करी औने 35 ट्रकानों रेसियो करे आजे हेलपर बेनों ने 5500 वेतन चुकवा मावे चे तो विचार सरकारे विचारवू जोए के 5500 मा बेनों पोतानों घर के विरीते चलावे आजे तेलना डबानो भाव, गेसना बाटलानो भाव, साग भाजी, पोता ना बाड़कों ने भणावू, कोई बेन भाड़े रहती होई तो मकान बाड़ू, पांच जर बांसो मा सूथ है राजकोट की तरे अम्रेली जिले के लिलिया, सावर कुंडला सेमेत अन्ये तालुका केंद्रों पर बड़ी संक्या में आंगनवाडी आशावरकर और स्वास्ते कारे करता इखटा हुई धरना प्रदशन के बाद अपनी लंबित मांगों को ग्यापन के रूप में जिला मुख्याले को सौप दिया है मेहसाना में भी आंगनवाडी बहनों ने इस बार आर पार की लड़ाई का एलान किया है बिल्ली बाग में इखत्ता हुई इन बहनों ने फैसला किया है कि जब तक इनकी मांगे पूरी नहीं होती तब तक आंदोलन चलता रहेगा कि अमारा प्रस्णों है कि सुप्रीम कोड नो चुकादो आवी जब पच्छी पड़ अमारू मानद व्यतन हटावा मन अथी आविव अमारा हिन्य गड़ी मेसाणामा केटला टाइम थी एजू सुपरवाइजर नो प्रमोशन जे थाव जोई ए एजू सुथीं कोई ब्यानों ने बढ़ती मली नती अन्य अमारा कामी करवाना प्रस्णों छे कर सरकार जोड़े अमें एकज मांगनी करिये चे कि अमने कामी करो नहीं तो चुटडी नों में बहिचकार करीशू और चुटडी ना कोई पन काम मां में मदद नहीं करिये और अमारा थ्रूपड़े में लाभारती ने पर काम नहीं करवा देगे कुई येज क्यावा मागू छू के जे पायानी कामगीरी छे सगरबा बेयन जे वखती सगर थाये त्याक्ती त्यानु बाढक छव वर्ष्णू थाये त्या उदी समपुन सगवरों आंगणवाणी बेयनों दरेक योदना जे आवे ए बद्धि योदनाओ आंगणवाणी अशाओ की हो करती है था इन भूटारप पर भी 설पी पड़िय एंत QRC करते। अ कि हमेगर चोहोर existed in burger in Riku,Dan are ong a EASA ले Сам औरatas हो mu तोना काल पर आप पर मुधवाम आवे छे। । आ मंतों एव खेवाय थाक। पूरू समोवाडिस्त्री आमार एक अशा फेसिलिटन अंदर मार दस्ति पंदर कच ओधा अशाव बेनो आवे अशाव जोड़े अमें अमार काम लगिये ची अशाव जिव काम करें ची जमी काम करिये ची अमने फ़क्ट वीज तूरो जोए ची पर महिना मामें वीज तूरो जिला ब्लोक और ग्राम इस्तर पर आंगनवाडी केंद्रों के संचालन इसकूलों में मिट्डे मिल की व्यवस्था और महिलाओं और बच्चों की स्वास्ते सेवाओं की जरुवतों को पूरा करने वाली इन कर्मचारियों की शुरुवात से अंदेखिक की गई है बता दें की पूरे देश में करीब 27 लाख आंगनवाडी कर्मचारी है वहीं गुजरात में भी इनकी संख्या करीब 60 हजार है अकेले गुजरात में करीब 53,000 आंगनवाडी केंद्र है 2022 में भी हर्ताल और आंदोलन के बाद सरकार ने सभी मांगों को पूरा करने का भरोसा दिया था लेकिन इस पर अमल नहीं हुआ वेतन बढ़ोतरी, नियूंतम वेतन का मुद्दा श्रामिकों एवं महिला श्रामिकों को चतूर्थ श्रेणी में रखना काम के घंटे का निदारन करना गैस और विजली बिल में छूट देना प्रमोशन देते समय आयू सीमा के नियम को खत्म करना और स्वस्त्य भीमा और पेंशन योजना का लाब देना इनकी मुख्या मांगे रही है अब देखना होगा कि इस आंदोलन का क्या आसर होता है कोरोना काल में सरकार ने भी इनके अच्छे काम की तारिफ की थी लेकिन खोखली तारिफ से ना पेड भरता है और ना परिवार चलता है सरकार अपने किये वादों को तुरंत पूरा करे बस अब यही इनकी मांगे आज तक ब्योरो